हिमाचर पर्देश में पुलिस भर्द हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल देखिए परदेश कॉंग्रिस कमेटी के हवान पर हमारे जितने भी ब्लॉक हैं जिला जितने भी जिला हैं वहाँ जो भरती घोटाला हुआ है उसको लेके धन्ना परदर्शन किया जा रहा है जैसा कि आपको मालूमी है मार्च में ये जो एक्जाम है ये हुआ था और लगब अपनी जेव से जो युआ हैं पैसे खर्च के दूर दूर एक्जामिनेशन सेंटर थे पैसा खर्च के गए थे और उसके बाद जब भरती परक्रिया का कारे शुरू हुआ ये घोटाला और उजागर हुआ और ये जो घोटाला है ये 73,000 युआउं के साथ धुका है इमाच अभी पिछले कली आपने देखा होगा विधान सबाद भी सुरक्षित नहीं है हिमाचल परदेश में वहाँ भी खालिस्तान के गैर जो देश हुरोधी ताक्ते हैं उन्होंने आके गेट पे जंडे लगा दिये और वाल राइटिंग तक कर दी अब वो जो वाल सरकारी हिमाचल परदेश में बढ़ती जा रही है लोग बेरोजगार हैं हर वर्क परेशान है लोग महंगाई से परेशान है बेरोजगारी से परेशान है किसान परेशान है यह जो सरकार है इस सरकार का हर जगा फेलियर है आने वाले समय में जनता जो है इनको सबक सिखाने के पूरे मूड में हैं आप कहीं भी देख लीजिए किसी भी स्थर पे देख लीजिए इस सरकार का हर स्थर पे फेलियर है और हम इस सरकार को अगा करना चाते हैं कि अभी तो चलो इनके जाने का वक्त आ गया पर हम इने अगा करना चाते हैं कि जो इस तरह के गोटाले और जो इस तरह के security failure और यह जो double engine सरकार है महंगाई की सरकार है बेरोजगारी की सरकार है इस सरकार से निपढ़ने के लिए Congress तयार है हम जगा जगा धरना परदर्शन करेंगे और जगा जगा इस सरकार को जगाने की कोशिश करेंगे हम नहीं सोचता कि इसमें SIT का गठन से जांच होनी चाहिए इसकी जांच जो है independent agency से होनी चाहिए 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 इसकी जांच सी बी आई से कराए या कोई और independent agency या उससे इसकी जांच होनी चाहिए पुलीस बरती गुटाले का मामला है और वो ही जो संस्ता है इसकी investigation कर रही है ये तत पर रहे नहीं है बिल्कुल तत पर रहे नहीं है ठीक